लाइज और आई है अगर आए जैसा कि आप देख सकते हैं यहां पर यह तंडर बर्ड है और अभी यह क्या करेंगे जो इसकी कि जो स्पीडो मीटर है इसमें अभी हम लों क्लिव मीटर को माइल में चेंज करने वाले तो सबसे पहले यहां पर आप देख सकते हैं लिखा हुआ है सेलेक्ट बटन तो सबसे पहले हम लों क्या करेंगे इसको दबा लेंगे मतलब की पुस्ट करके रखेंगे थोड़ी देर ऐगनेशन को और ओन करा देगे देखते हैं पहले को दबा लिए देर तक का और करते हैं जैसे यह आप बसमें हो चुका है यह ही है थंडर बत को माइल में चेंज करने का तरीका और यहाँ पर अभी जैसे किलो मीतर में आपको यहां पर दिखाई और यहां पर आतर आपको आर्पीम डिस्पले और उसके साथ भी कईा देखने को मिल जाते हैं तो इसमें आपको मैं दिखाना जाओंगा कि एक तरफ आर्प्यम मेटर और इस्पीडो मेटर दोनों दे रखता है जिस तरफ डिस्पले है उस तरफ दोनों चीज़े देशके हैं और डिस्प्ले में आपको कुछ ODC Service Indicator और Fuel Indicator Time और Kilometer दोनों देखने को मिल जाता है जो कि Display के साथ आता है अभी मैं आपको दूसरी साइट की बात करूँ तो दूसरी साइट में आपको देखने को मिल जाता है Battery Low Indicator Neutral Indicator और Fuel Low Indicator उसके बाद आपको यहाँ पर कई और Module देखने को मिल जाता है जैसा कि Indicator Upper Deeper और भी कोई Un-Indicator तो चलिए वीडियो को यहीं पर End करते हुए आपको यह वीडियो आसा करूँगा कि बहुत यह अच्छी लगी होगी Thank you for watching this video and subscribe my channel